नमस्कार, जोहार। दूरदर्शन झारखंड में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आकांक्षा चौधरी और आप देख रहे हैं रोजगार समाचार। जैसा कि हमारे कार्यक्रम का नाम है, वैसे ही हमारा उद्देश्य भी है कि हम आप सभी दर्शकों तक रोजगार से संबंधित विभिन्न विज्ञप्तियों के बारे में जानकारी दें। तो आइए जानते हैं आज की पहली विज्ञप्ति के बारे में। इंडियन नेवी यानी भारतीय नौसेना द्वारा अग्निवीर की भर्तियों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। यह भर्ती एसएसआर के कुल एक हज़ार तीन सौ पैंसठ पदों को भरने के लिए जारी की गई है, जिसमें महिला और पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी को गणित एवं भौतिकी से बारहवीं पास होना अनिवार्य है। वहीं अभ्यर्थी की आयु सीमा की बात की जाए तो यह 18 से 30 वर्ष रखी गई है। वेतनमान तीस हज़ार रुपये प्रति माह निर्धारित है। साथ ही ट्रैवल अलाउंस और अन्य खर्च भी दिए जाएंगे। आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि 15 जून है। इच्छुक आवेदक इस भर्ती के लिए ऑफिशियल वेबसाइट www.joinindiannavy.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। अब जानते हैं नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी द्वारा जारी की गई वैकेंसी के बारे में। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण, जिसमें सहायक उपनिरीक्षक के पद के लिए आवेदन किया जा सकता है। इसके लिए चौवालीस पदों पर रिक्तियां जारी की गई है। आवेदक की शैक्षणिक योग्यता कम से कम दो साल की क्रिमिनल केस जांच अनुभव के साथ स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। आवेदन करने के लिए आयु सीमा की बात की जाए तो 18 से छप्पन वर्ष निर्धारित की गई है। वहीं वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल पाँच यानी उनतीस हज़ार दो सौ से बिरानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक निर्धारित है। इसमें आवेदन करने की अंतिम तिथि 13 जून 2023 है। इससे जुड़ी अन्य जानकारी लेने के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट www.nia.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। अगली विज्ञप्ति है DFCCIL से। DFCCIL यानी dedicated freight corridor corporation of India limited द्वारा एग्जीक्यूटिव और जूनियर एग्जीक्यूटिव के पद पर कुल 535 भर्तियां जारी की गई है। वहीं अलग अलग पद के अनुसार आवेदक की शैक्षणिक योग्यता 60 प्रतिशत अंकों के साथ बीकॉम, बीबीए, बीसीए, डिप्लोमा आदि में डिग्री होने की अनिवार्यता है। आयु सीमा की बात करें तो 18 से 30 वर्ष निर्धारित है। वेतनमान पद अनुसार निर्धारित है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 19 जून 2023 है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.dfccil.com पर विजिट कर सकते हैं।
बात करते हैं अगली विज्ञप्ति की, जो एनटीपीसी द्वारा जारी की गई है। नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन ने सहायक केमिस्ट ट्रेनी के लिए 30 पदों पर भर्तियाँ निकाली है। आवेदन करने के लिए आवेदक की शैक्षणिक योग्यता केमिस्ट्री में मास्टर डिग्री होनी चाहिए। इस पद के लिए अधिकतम आयु सीमा 27 वर्ष निर्धारित की गई है। बात करें इस पद के लिए वेतनमान की तो तीस हज़ार से एक लाख बीस हज़ार रुपये प्रति माह निर्धारित की गई है। आवेदक 11 जून 2023 तक आवेदन कर सकते हैं और अन्य जानकारी के लिए आप इसकी वेबसाइट www.ntpc.co.in पर विजिट कर सकते हैं। पंजाब नेशनल बैंक द्वारा कई पदों पर नियुक्तियाँ जारी की गई है। इसमें स्पेशलिस्ट ऑफिसर यानी ऑफिसर, मैनेजर और सीनियर मैनेजर के पद के लिए कुल 240 भर्तियाँ जारी की गई है। वहीं आवेदक की शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो पद अनुसार 60 प्रतिशत अंक के साथ ग्रेजुएशन, बीई, बीटेक, सीए की सर्टिफिकेट किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से होना आवश्यक है। आयु सीमा 21 से 38 वर्ष रखी गई है। वेतनमान छत्तीस हज़ार से तिरसठ हज़ार आठ सौ चालीस रुपये अलग अलग पद के अनुसार निर्धारित है। आवेदन 11 जून 2023 तक किया जा सकता है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.pnbindia.in पर विजिट कर सकते हैं। बात करते हैं अगली विज्ञप्ति की, जो इंडिया पोस्ट ऑफिस द्वारा जारी की गई है। इसमें ग्रामीण डाक सेवक के लिए ब्रांच पोस्ट मास्टर और असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर पद के कुल 12,828 भर्तियाँ निकाली गई है। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो दसवीं पास अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। अभ्यर्थी की आयु सीमा कम से कम 18 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष तक निर्धारित है। वहीं वेतनमान ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए 12,000 से उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये प्रति माह और असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए दस हज़ार से चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये प्रति माह निर्धारित है। आवेदक 11 जून 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.indiapostgdsonline.gov.in से ले सकते हैं। आज की आखिरी विज्ञप्ति है कर्मचारी चयन आयोग से। इसमें कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल के लोअर डिविजनल क्लर्क, कनिष्ठ सचिवालय सहायक और डेटा एंट्री ऑपरेटर जैसे पदों के लिए भर्तियाँ निकाली गई है। यहाँ लगभग 1600 पदों की रिक्तियाँ हैं। आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी को बारहवीं पास होना अनिवार्य है। आवेदन के लिए आयु सीमा कम से कम 18 वर्ष और अधिकतम 27 वर्ष रखी गई है। बात करें वेतनमान की तो विभिन्न पद अनुसार 19,900 से इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये प्रति माह निर्धारित है। 8 जून 2023 आवेदन की अंतिम तिथि है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.ssc.nic.in पर विजिट कर सकते हैं।
ये थी वैकेंसी से जुड़ी कुछ जानकारियाँ जो केंद्र और राज्य सरकार ने आमंत्रित की है। आशा करती हूँ कि ये जानकारियाँ आपके काम आएगी। ऐसे ही अन्य जानकारियों के लिए आप देखते रहे रोजगार समाचार। साथ ही कोई विचार आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube channel DD Jharkhand को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके कमेंट सेक्शन में जाकर आप उसमें अपने विचारों को लिख सकते हैं। विज्ञापनों की अधिक जानकारी के लिए आप प्रकाशन विभाग द्वारा प्रकाशित साप्ताहिक पत्रिका रोजगार समाचार को भी पढ़ सकते हैं। इसी के साथ मैं आपसे लेती हूँ इजाज़त। धन्यवाद।